हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि गूगल का कौन सा पॉप्युलर ऐप बंद हुआ है, Google Play Store और App Store से हुआ रिमूव, जानिए। गूगल ने अपनी मैसेजिंग सर्विस Google Hangouts को बंद कर दिया है। अब गूगल वर्कस्पेस यूजर्स इसके बजाय गूगल के डिफॉल्ट मैसेजिंग ऐप Google Chat का इस्तेमाल कर सकते हैं। सरल शब्दों में कहें तो Google Hangouts को Google Chat से रिप्लेस किया गया है। 2013 में Google Hangouts की हुई शुरुआत। गूगल ने Google Hangouts की शुरुआत 2013 में गूगल जोड़ फीचर के रूप में की थी। यह सर्विस बंद होने के अंतिम चरण में है, इसलिए गूगल ने इसे Google Play Store और App Store से हटा दिया है। हालांकि जिन एंड्रॉयड यूजर्स ने इस ऐप को पहले से डाउनलोड कर रखा है, वह उसे इंस्टॉल किए गए ऐप के लिस्ट में देख पाएंगे। वहीं नए यूजर्स के साथ साथ जिन लोगों ने इसे डाउनलोड नहीं किया, उन्हें भी Google Hangouts नहीं दिखाई देगा। 2018 में की गई थी घोषणा। नवंबर 2018 में ही इस बात की जानकारी दी गई थी कि Google Hangouts को Google Chat से रिप्लेस कर दिया जाएगा। इसके बाद कंपनी ने अक्टूबर 2020 में वर्कस्पेस यूजर्स को हैंगआउट से मीट पर भेजना शुरू कर दिया। 9to5google का रिपोर्ट के अनुसार Google Hangouts को Google Play Store और App Store से इसलिए हटाया गया है ताकि यूजर्स बंद किए जा रहे ऐप को अपने एंड्रॉइड और iOS device पर डाउनलोड ना कर सकें। जीमेल ऐप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं यूजर्स। गूगल ने पहले से उपस्थित वर्कस्पेस इंटरप्राइज अकाउंट्स को हैंगआउट से चैट पर भेज दिया है। इसके साथ ही फ्री अकाउंट को भी इसके इस्तेमाल करने की सलाह दी गई है। जिन यूजर्स ने अब तक अपने स्मार्टफोन में Google Chat डाउनलोड नहीं किया है, वो जीमेल ऐप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस ऐप में इंटीग्रेटेड चैट और गूगल मीट सपोर्ट दिया गया है। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और साथ ही चैनल सब्सक्राइब जरूर करें और बेल का बटन जरूर बताएं ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद दोस्तों।